स्वागत है आपका मेरे चैनल Sarkari babu में। तो गाइस आज डीएसएसबी का एग्जाम था, उसमें क्वेश्चन कैसे आए थे और किस तरह के पूछे गए थे, तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। गाइस सबसे पहले जो डीएसएसबी का पहली बार एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए मैं बता दूं कि जब आप एक बार एक सेक्शन, फर्स्ट सेक्शन स्टार्ट होगा और जब आप उसको सबमिट कर देंगे तो आप उस पर वापस नहीं जा सकते, अपनी मर्जी से आप कोई सेक्शन चूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो जो सीक्वेंस में सेक्शन लगे हुए हैं, दस जगह उन्होंने पार्ट में डिवाइड कर रखा है, बीस बीस क्वेश्चन के सेट रहेंगे। पहले रीजनिंग खुलेगी, है ना, जब आप उसे कंप्लीट कर लेंगे फिर बीस पोस्ट, बीस पार्ट का अगला क्वेश्चन खुल, अगला पोर्शन खुल जाएगा। फिर वो भी आप करने के बाद सबमिट कर देंगे, फिर रीजनिंग के बाद आपका इंग्लिश खुल जाएगा, बीस क्वेश्चन आएंगे और आप उसी सीक्वेंस में चलना पड़ेगा। और उसके बाद आप टाइम कितना भी ले सकते हैं, ऐसे टाइम की कोई लिमिट नहीं है। आपने एक सेक्शन पे ही चाहे तो बीस क्वेश्चन पे ही आप दो घंटे वे-, वेस्ट कर दें, चाहे तो आप इसे पाँच मिनट में ही सबमिट करके आगे बढ़ जाएं। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना, आप जो है सबमिट करने के बाद वापस इस पे आ नहीं सकते और अपनी मर्जी से किसी और सेक्शन पे जा नहीं सकते, ठीक है। डीएसएसबी का ये थोड़ा पैटर्न अलग हो जाता है, इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब देख लेते हैं किस तरह के क्वेश्चन थे। पेपर लेंदी था, ले, ल, पेपर लेंदी लगेगा क्योंकि जो आपका लिमिट है ना वो ऐसा नहीं है कि आप किसी भी सेक्शन में मूव कर सकते हैं, आपको उनके हिसाब से चलना पड़ेगा। रीजनिंग मॉडरेट थी, मॉडरेट सच में आई थी, इसमें पजल वगैरह थे, क्वेश्चन थोड़ा लेंदी लग रहे थे, है ना। एनालॉगी थी, सीरीज के क्वेश्चन थे, डायरेक्शन के क्वेश्चन थे, मिरर इमेज का था, water image, paper folding and opening से क्वेश्चन आए थे। जीएस से ना करंट में इस बार बहुत कम क्वेश्चंस आ रहे हैं, ओनली दो क्वेश्चंस थे, वो भी दिसंबर दो हज़ार इक्कीस के। मोस्टली आर्ट एंड कल्चर से जुड़े हुए थे, फेस्टिवल ज़्यादा थे, है ना, से ज़्यादा था फेस्टिवल वगैरह जो है, ये फेस्टिवल कहाँ, हॉर्नबिल फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है, इस तरह के क्वेश्चंस फेस्टिवल से रिलेटेड थे। हिस्ट्री में मुगल से एक क्वेश्चन आया था, ठीक है, और पॉलिटी से थे, ठीक है। साइंस से दो क्वेश्चन थे, है ना। मैथ्स आपका प्रॉफिट एंड लॉस, लॉस से मोस्टली क्वेश्चंस थे, और ट्रिक से आए थे, शॉर्टकट थे, थोड़ा लेंदी थे, लग रहे थे पढ़ने में, ठीक है। और रेशियो एंड प्रोपोर्शन के क्वेश्चन थे, एलसीएम एचसीएफ के क्वेश्चन आ रहे थे। अच्छा, डीआई हिंदी, अ, जो है एंड जो हिंदी थी वो इजी आई थी, डीआई के क्वेश्चंस भी थे मैथ्स में, ठीक है। हिंदी इजी बता रहे हैं सब, जो फर्स्ट सेकंड थर्ड शिफ्ट के लोग हैं वो इजी बता रहे हैं हिंदी, है ना। इंग्लिश भी इजी आई थी, इंग्लिश इजी होती है डीएसएसबी की, आपको पता ही है, ठीक है। तो रीजनिंग थोड़ी लेंदी आ रही है, इसका ध्यान रखिएगा। और करंट पढ़िएगा मत, करंट के क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं, है ना, दो क्वेश्चन आ रहे हैं पुराने। स्टैटिक जीके पर ज़्यादा फोकस रखिएगा। अब कुछ क्वेश्चन और हैं जो सेकंड और थर्ड शिफ्ट में पूछे गए थे, जो कि मैंने देखिए ये जो डेटा है ना ये सारा आप लोगों से ही लिया गया है, ठीक है। ये नहीं है कि देखो जैसे बाकी चैनल करते हैं कि वो क्या करेंगे, कुछ क्वेश्चंस कहीं से ले लिए, कुछ क्वेश्चंस, अ, अपने आप से बना लिए और अपने आप से डाल दिए, तो वैसा यहाँ पे आपको कुछ नहीं मिलेगा, जो भी चीज़ है वो एकदम रियल मिलेगी, ठीक है। आपको जो है, अ, जो क्वेश्चंस के फीडबैक मिले हैं मेरे को स्टूडेंट से, वही क्वेश्चंस आपको यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। और देख लेते हैं क्वेश्चंस। एक क्वेश्चन आया था थर्ड शिफ्ट सेकंड शिफ्ट में, अटल पेंशन योजना कब स्टार्ट हुई थी?
ये अकाउंट डेफिसिट का क्वेश्चन क्वेश्चन आ रहा है, अकाउंट डेफिसिट का और गवर्नमेंट सरप्लस का, इकोनॉमी का क्वेश्चन था ये, ठीक है गाइस। एक क्वेश्चन था बजट का आर्टिकल नंबर पूछा था 112 पे एक क्वेश्चन था, है ना। हायर एजुकेशन जो है ये कौन से पार्ट में कॉन्स्टिट्यूशन का, ठीक है। 1986 के एजुकेशन पॉलिसी का थर्ड पार्ट में क्या दिया है ये पूछा था। कुछ अजीब अटपटे से क्वेश्चन पूछे गए थे इसमें थर्ड शिफ्ट में। अच्छा, डांस फॉर्म्स वगैरह देख लेना, डांस फॉर्म्स के क्वेश्चन थे और कुछ पॉलिटिकल क्वेश्चन थे, ठीक है। और तो इसमें देखिए, देखो करंट अफेयर का सेकंड शिफ्ट में भी हार्डली कोई क्वेश्चन था, वो जो दिखाया था फर्स्ट शिफ्ट का दिखाया था, सेकंड शिफ्ट में भी कोई क्वेश्चन नहीं था। आइटमोलॉजी ऑफ मौसम, फिलेरिया, वॉर्म का फाइलम, एनएचआई कब स्टार्ट हुआ, इस तरह का क्वेश्चन था। एनएचआई कब स्टार्ट हुआ, है ना, और फिलेरिया वॉर्म का फाइलम, ये क्वेश्चंस इस तरह के पूछे गए थे। अच्छा, इस चीज़ का जरूर ध्यान रखना, no skipping, you can't revisit, है ना, आप उस पर वापस नहीं जा सकते। अच्छा, ये क्वेश्चन और थे, डिफेंस का भी था कि बीआरओ कब एस्टेब्लिश हुआ, नेशनल पार्क पूछा था, डोडा बेटा पूछा था, है ना। और अगर आपका एग्जाम है ना जल्दबाजी में ही, तो ना आप इसकी पीडीएफ परचेज कर सकते हैं तीस रुपये में कि किस तरह के क्वेश्चंस पहले पूछे गए थे, है ना, उससे आपको एक आइडिया लग जाएगा, प्रैक्टिस कर सकते हैं। तीस रुपये के पीडीएफ परचेज करने के लिए आप मेरे को इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, double eight zero two five six one zero nine eight पे, वन ज़ीरो नाइन एट इस नंबर पे आप मेरे को व्हाट्सएप कर सकते हैं, है ना। और तीस रुपये की पीडीएफ परचेज कर सकते हैं प्रीवियस ईयर हेड क्लर्क के, ठीक है। अच्छा, और क्वेश्चन थे सेकंड शिफ्ट का मैथ कैलकुलेटिव था, तो इंग्लिश एंड हिंदी के लिए हार्डली कुछ टाइम बच रहा था। तो देखो मैथ्स कैलकुलेटिव होने के कारण लोग हिंदी इंग्लिश पे नहीं पहुंच पा रहे थे, हिंदी इंग्लिश लास्ट में थे, तो कई बच्चों की तो हिंदी इंग्लिश कंप्लीट ही नहीं हो पाई। इस चीज़ का ध्यान रखना, टाइम इस तरह से मैनेज करना कि हिंदी इंग्लिश पे भी पहुँच जाना भैया, क्योंकि सब तरह से रीजनिंग हार्ड थी, बैंक टाइप पजल आए थे इस बार, है ना। ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन जो थे वो भी थोड़े से इस तरह के ही थे, है ना। तो अभी क्या है कि नेगेटिव मार्किंग की वजह से बहुत सारे बच्चों ने ज़्यादा अटैम्प्ट नहीं किए। एक लड़के से मैंने पूछा था तो उसने 172 करे अटैम्प्ट, है ना। तो बोला था कि मतलब कुछ बच्चे तो ऐसे थे जिनके हिंदी पे पहुंच ही नहीं पा रहे थे, रीडिंग नहीं कर पा रहे थे, कॉम्प्रिहेंशन वाला पार्ट ही नहीं कर पा रहे थे, है ना। तो आप कोशिश कीजिएगा सब चीज़ को मैनेज करते हुए लास्ट तक पहुंच जाना, अटैम्प्ट कर लेना। बहुत लोगों का बेकार पेपर जा रहा है। और दूसरी चीज़ बस ये है कि आपको सिर्फ ये पेपर क्वालिफाई करना है, ओनली क्वालिफाई पेपर है, आपको पता ही है, है ना। इसके मार्क्स तो जुड़ने नहीं है, क्वालिफाइंग एग्जाम है ये सिर्फ, है ना। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। अच्छा, reasoning was moderate, reasoning moderate थी, हिंदी काफ़ी ईजी आई थी और 10-10 के अप्रॉक्स पैराग्राफ थे हिंदी इंग्लिश दोनों में, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना। और देखो स्मार्टली आप जाओगे ना, स्मार्टली आप वर्क करके तो ये पेपर पास कर जाओगे, क्वालिफाइंग है, है ना। और सब लोग जिस तरह से लास्ट तक नहीं पहुंच पा रहे, आप पहुंच जाओगे अगर आपने थोड़ा सा स्मार्टली वर्क कर लिया तो।
देखो लास्ट में मैं यही एडवाइस दूंगा जिनका कल एग्जाम है, है ना, कल परसों आगे जब तक एग्जाम है, तो बस इस चीज़ का ध्यान रख लेना कि देखो अब मैं यहाँ पे फाइनल एडवाइस दे रहा हूँ, सेक्शन कंप्लीट करना जल्दी से जल्दी करने की कोशिश करना, लॉक हो जाएगा, तो इसलिए पहले जो सेक्शन मिला है जल्दी से कंप्लीट करके टाइम लिमिट लेके चलना, अपने पहले से प्लानिंग करके जाना कि रीजनिंग में कितना टाइम देना है, ठीक है। पजल टाइप्स आ रहे हैं, लॉन्ग हो रहे हैं, तो उनमें अगर आप फंसे रह गए तो लास्ट में मैथ्स और इंग्लिश और हिंदी में पहुंच ही नहीं पाओगे, ठीक है, समझ रहे हो ना। तो रीजनिंग किस तरह से टाइम देना है, कितना टाइम देना है, फिक्स करके लेके जाना है ना, मैथ्स को कितना टाइम देना है उतना फिक्स करके लेके जाना, तभी आप इस महाभारत को पास कर पाओगे। टायर टू देना है, टायर वन सिर्फ क्वालिफाइंग है, है ना। बाकी अगर आपको लगता है कि ऐसे कुछ क्वेश्चन छूट गए हैं मेरे से तो नीचे टाइप कर देना, ठीक है। बाकी फॉर्मूला मेंसुरेशन का क्वेश्चन कर लेना अच्छे से, मैथ्स पे ज़्यादा टाइम मत देना, रीजनिंग पे ज़्यादा टाइम मत देना, कभी इसी में लगे रह जाओ। इंग्लिश और मैथ्स को भी देख लेना, है ना, इंग्लिश मैथ्स को। और जीएस जो है वो थोड़ा सा देखो अटपटा से क्वेश्चन आपको मिलेंगे, लेकिन जो स्टैटिक पार्ट है ना तो उसको थोड़ा अच्छे से कर लेना। करंट अफेयर्स पर फोकस बिल्कुल मत करो अभी, जो है सिर्फ स्टैटिक पार्ट पढ़ लेना, करंट अफेयर्स आ ही नहीं रही है, ठीक है। तो एक दो क्वेश्चन से कुछ फर्क भी नहीं पड़ेगा, एक दो क्वेश्चन के लिए आप चार पाँच महीने के करंट अफेयर्स में वेस्ट करोगे टाइम, सर फोड़ोगे, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, है ना। मैंने पूरी अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है कि आपको मैं समझा सकूँ कि डीएसएसबी कैसे क्रैक करना है इस महाभारत को, है ना। अपनी तरफ से टाइम फिक्स करके जाओ, उतना ही टाइम दो, लास्ट में मैथ्स इंग्लिश पे पहुंच जाओ, अच्छे से कर लो इंग्लिश हिंदी पे, जो टफ क्वेश्चन लग रहे हैं वो छोड़ दो, ताकि जिससे कि अगर आप एक मैथ के क्वेश्चन को सॉल्व करने में दस मिनट ले गए, है ना, तो बाद का जो टाइम है वो आपका उसमें उसमें बेकार चला जाएगा। एक मैथ के क्वेश्चन की जगह आप वहाँ पे पाँच हिंदी के क्वेश्चन कर दिए आपने, है ना, तो पाँच नंबर यहाँ पे एक नंबर मिलेगा आपको, यहाँ पे पाँच नंबर मिलेंगे, तो एक नंबर के चक्कर में पाँच नंबर मत गंवाना। पेनी वाइज पाउंड और पाउंड फुलिश मत बन जाना, पेनी वाइज पाउंड और फुलिश, ठीक है। तो इस चीज़ ध्यान रखना। तो I hope आपको इसमें सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, है ना। इंग्लिश तो आपको पता ही, इंग्लिश थोड़ा ईजी आ रही है, हिंदी भी ईजी आ रही है, इस चीज़ का ध्यान रख के जाना, है ना। और मेरी तरफ से ऑल दी बेस्ट है, है ना, जिनका आगे एग्जाम है, आगे की शिफ्टों में है, रीजनिंग जी के पी के सबको अच्छे से कर लेना, है ना। All the best guys for your exam. Thank you guys for watching this video.